नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UP ANM result में प्रोविजनल में आगे क्या होने वाला है और ज्वाइनिंग किस प्रकार से कैसे और सबकी एक साथ होगी या फिर जिनका अभी सब ठीक है उनकी ज्वाइनिंग पहले होगी, बाकी की ज्वाइनिंग बाद में होगी। इसके अलावा वेटिंग विद हेल्ड जो रोल नंबर है, बीस रोल नंबर है टोटल सभी कैटेगरी की मिलाकर के उनमें क्या होने वाला है, साथ ही साथ सेकेंड लिस्ट को लेकर के बात करेंगे। एएनएम का रिजल्ट आने के बाद से बहुत सारे लोगों के रोल नंबर में प्रोविजनल लगा हुआ है, जिसकी वजह से लगातार वे लोग, वे अभ्यर्थी परेशान हैं कि अब आगे हमें किस प्रकार से अपने प्रोविजनल हटवाने होंगे, यानी उसमें आगे का प्रोसीजर क्या होता है। इसके पहले एक रिजल्ट आया था जूनियर असिस्टेंट 2016, उसमें भी प्रोविजनल लगा हुआ था और उसके पहले कोई भी रिजल्ट यूपी ट्रिपल एस सी का आता है, कुछ न कुछ प्रोविजनल के अभ्यर्थी उसमें हो जाते हैं। प्रोविजनल इस वजह से लगता है कि हालांकि हमने बहुत सारे लोगों को बता दिया है, फिर भी अगर आप के मन में कोई भी डाउट लगे तो जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया होती है उसमें किसी की डॉक्यूमेंट्स में कोई छोटी गलती होने की वजह से किसी का dv रिजेक्ट नहीं होता। ये हमारी लाइन बहुत पहले से आप सुन रहे होंगे और हमने बहुत पहले भी आपको कई बार बताया था कि अगर आपके डॉक्यूमेंट्स में कोई अगर प्रॉब्लम होती है तो वहाँ पर आपके रोल नंबर को या फिर आपके रिजल्ट को प्रोविजनल मान लिया जाएगा। प्रोविजनल का मतलब होता है कि आप फाइनली सेलेक्ट तो हो चुके हैं, लेकिन अभी आपको अपने डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करवाने होंगे, जो कुछ भी कमियां थी उन कमियों को दूर करते हुए। कुछ कमियां जैसे आप देख लीजिए एक बार, बाकी आपको अपने से आपको बिल्कुल अच्छे से देखना होगा कि कोई भी डॉक्यूमेंट्स में आप में कोई दिक्कत तो नहीं रह गई थी। जैसे आपने जो प्रपत्र भर के दिया हो उसमें कुछ आपने और भर के दिया हो और आपके फॉर्म में कुछ और हो, तो उसमें तो कुछ डाटा तो समझ में आ जाएगा। जैसे मान लीजिए फॉर्म भरने के समय आप अविवाहित थी, लेकिन फिर बाद में आपकी शादी हो गई तो आपने प्रपत्र में मैरिड का भरा है। ये कोई, ये बहुत छोटी सी चीज़ है, इसमें कोई दिक्कत किसी को नहीं होना है। बहुत लोगों ने टेंथ के बाद ए एन एम किया हुआ है, ट्वेल्थ बाद में किया हुआ है, तो उन्हें उसका एक शपथ पत्र बनवा करके देना था। हमने उस समय भी बताया था और अभी भी बता रहे हैं, अगर आपने नहीं दिया हो तो ये आपको देना रहेगा। कास्ट सर्टिफिकेट में अगर उस समय कुछ देने से छूट गया हो, नया आप नहीं बनवा पाए हो पिता पक्ष वाला ऑफलाइन, क्योंकि ऑनलाइन बन नहीं पा रहा उसमें, तो वो आप बनवा लीजिएगा। अगर आपके पास हो, उसकी फ़ोटोकॉपी हो तो वो आप सब रखे रहिएगा अच्छे से। इसके अलावा बाकी के जो डॉक्यूमेंट्स हैं, अगर उसमें कहीं भी आपके नाम में हो, चाहे मदर नेम में हो, चाहे फादर नेम में हो, तीनों ही नाम में, ऐसा नहीं केवल आप अपना नाम देखेंगे, सरनेम में या फिर नाम में कोई भी त्रुटि हो आप उसके लिए एफिडेविट ज़रूर आपको देना है। और सबसे लास्ट में फाइनली आपको ये देख लेना है कि कोई डॉक्यूमेंट्स देने से छूट तो नहीं रह गया था। जैसे आपने शपथ पत्र दिया लेकिन शपथ पत्र में आपने सिग्नेचर ही नहीं किया, ऐसे हुआ है बहुत लोगों के साथ में।
इसी तरह से आपने जो प्रपत्र भरा होगा उसमें हो सकता है सिग्नेचर छूट गया हो, कुछ फ़ोटो वगैरह आपने दी हो, प्रमाणित किया हुआ आप छूट गया हो, कुछ आपके सिग्नेचर में कुछ गलती, मतलब कुछ भी आप अपने स्तर से आप देख लीजिएगा, क्योंकि गलतियाँ बहुत तरह की हो सकती हैं, लेकिन आपको ये थोड़ा सा बिल्कुल अपने आप को एक बार देख लेना है, अपने अपने आप को आप देख लीजिएगा कि हमने जो उस समय डॉक्यूमेंट वेरीफाई वेरिफिकेशन के लिए कराया था, हमसे कोई गलती तो नहीं हो गई थी जाने अनजाने में। तो उन्हीं कोई छोटी मोटी मिस्टेक्स की वजह से आपका जो प्रोविजनल लगा है वो लगा है, तो उसको आप सही करा लेंगे, दोबारा के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय वो आपका हट जाएगा। इसके लिए आयोग से नोटिस आती है, नोटिस में लिखा रहेगा कि आपको किस दिन बुलाया गया है आयोग में, उसी दिन आपको जा कर के अपने सभी डॉक्यूमेंट्स लेकर के उपस्थित होना होगा। और उस जो नोटिस आएगी उसमें कुछ और अगर एक्स्ट्रा कुछ अगर चीज़ें होंगी तो वो तो हम सभी के सामने होंगी, पहले से नहीं बताया जा सकता है, बट जो जैसे होता है प्रोसीजर, ये यही प्रोसीजर होता है। इसके बाद देखिए इसमें दो तरह की चीज़ें हो सकती है ज्वाइनिंग के लिए, या तो जो पहले से जिनका बिल्कुल ठीक है, जैसे यहाँ पर ये रोल नंबर बिल्कुल ठीक है तो इनकी ज्वाइनिंग पहले करा दी जाए, बाद में जो प्रोविजनल है उनका क्लियर होने के बाद बाद में उनका कराया जाए। प्रोविजनल में किसी का dv रिजेक्ट नहीं होता, बट सौ में एक केसेज मान लीजिए जहाँ पर डॉक्यूमेंट्स में कुछ दिक्कतें हों, गलत हों, कुछ ऐसी चीज़ें जो आप मतलब नहीं वहाँ पे प्रूव कर पाएँ कि नहीं हमारा सब ठीक है, तो ये बहुत कम केसेज में होता है। फिर आप लास्ट में देखेंगे एक जो विद हेल्ड वाला मामला है, विद हेल्ड वाले में क्या होता है कि जैसे हमारे पास बीस रोल नंबर है, लेकिन हम इसमें डिसाइड नहीं कर पाए कि इसमें हमें क्या करना चाहिए। मतलब एक तो होता है डॉक्यूमेंट में कोई त्रुटि रह गई है तो उसके लिए प्रोविजनल लगा देते हैं, लेकिन डॉक्यूमेंट में त्रुटि नहीं है, यहाँ पर सीधे सीधे अर्हता से सवाल हो जाता है और इस पर आयोग जो है निर्णय नहीं ले पाए थे। उन्हें लग रहा था कि ये अभ्यर्थी भर्ती के लिए एलिजिबल हैं, उसमें कई तरह की कंडीशन होती है। ये विद हेल्ड का मतलब होता है कि अपने स्तर से हमने इसको विचार विचाराधीन रखा हुआ है, ये होता है। तो इसके लिए भी चूँकि आज आयोग बंद होने की वजह से कोई भी हम आपको प्रॉपर जानकारी सुबह से नहीं दे पा रहे थे, सुबह एक वीडियो आया था, फिर दोबारा हम कोई वीडियो आपके लिए बना नहीं पाए थे। फिर लगातार जो है सभी के फ़ोन कॉल्स आ रहे थे, ना नंबर भी शेयर किया होता, तो इस वजह से भी कोई भी अपडेट आपको नहीं दे पा रहे थे। तो ये हम सब आपको क्लियर करेंगे कल की डेट में। बाकी जितने भी लोग विदहेल्ड वाले हैं, आप भी पूरी उम्मीद रखिए कि आपका भी इसमें हो जाना चाहिए। इसमें कुछ लोगों की समस्या वो आ रही है जो पीईटी 2021 में जिनका कंडीशनल बना दिया गया था, मतलब उनके स्कोर कार्ड में कंडीशनल हो गया था, कुछ दिक्कतें हो गई थी उसकी वजह से। इसमें देखिए अंडर इन्वेस्टिगेशन वाला, इसमें कुछ लोगों ने उसमें अप्लीकेशन भी दिया था उस टाइम पे कि सर हमारा इसको हटा दीजिए जो भी ये लिखा हुआ आ रहा है, क्योंकि फिर बाद में हमें हो सकता है किसी हम एग्जाम के लिए मेंस के लिए बैठें और वहाँ पर हम dv में हमें प्रॉब्लम हो, क्योंकि वहाँ पर तो पीईटी की स्कोर कार्ड दिखाने पड़ेंगे। तो इसमें भी देखिए कुछ हो नहीं पाया, इसकी वजह से उन कैंडिडेट का भी विद हेल्ड है। तो उसमें उसके लिए फिर वही है कि आयोग में जा कर के एक बार अप्लीकेशन दे करके इसको सॉर्ट आउट कराने के लिए आपको प्रयास करना। विद हेल्ड वाले जितने भी मैटर हैं आपको एक बार आयोग में ज़रूर चले जाना चाहिए। विद हेल्ड वाला प्रोविजनल के लिए तो नोटिस आएगी, लेकिन विद हेल्ड वाले केस में आपको जाना चाहिए। प्रोविजनल वाले में बाकी आप पता करना चाहते हैं तो आपको बिल्कुल जा सकते हैं, उसके लिए कोई मनाही नहीं है। आप जा कर के पता कर सकते हैं कि सर प्रोविजनल क्यों लगा है, उसमें क्या करना है हमें आगे। बाकी जो प्रोसीजर था हमने आपको बताया और विद हेल्ड वाला भी हमने आपको बता दिया। इसके बाद बहुत सारे कैंडिडेट्स थे जिनकी शिकायतें हैं कि हमारे नंबर ज़्यादा है लेकिन हमारा रोल नंबर लिस्ट में नहीं आ सका। बाकी वो बता रहे हैं कि उनका सब कुछ सही है, तो आप भी जा कर के आयोग से पता कर सकते हैं, क्योंकि उसमें न किसी के जो नंबर है मार्क्स से पता नहीं चल पा रहे हैं कि एक्चुअल में कितने मार्क्स आपके हैं, इस वजह से चीज़ें क्लियर नहीं हो पा रही हैं। और वो उसमें ऐसा ना हो कि आपके नंबर कम हो, कुछ गोला भरने में कुछ गलती हुई हो। हालांकि लोग तो कह रहे हैं श्योर होकर कि नहीं हमारी गलती नहीं है, तो हमें भी भरोसा है आप सभी के ऊपर। तो उसमें वही समाधान है कि आप जाकर के आयोग में पता कर सकते हैं, बाकी दूसरा कोई विकल्प उसके लिए नहीं है। इसके बाद सेकंड लिस्ट वाला देखिए कोई भी कंफर्म जानकारी नहीं है, ये केवल लोग बता रहे हैं। सेकंड लिस्ट का मतलब होता है कि बचे हुए सीटों पर वेटिंग लिस्ट। सेकंड लिस्ट जैसी कोई चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती है। जो सीटें बची हैं तीन सौ इक्यासी, ये सीटें फ्रीडम फाइटर एक्स सर्विसमैन जहाँ पर कैंडिडेट नहीं मिल पाए थे, उन सीटों को या तो समायोजित किया जाता है या फिर उन सीटों को बैकलॉग में डाल दिया जाता है, जिसको कि आगे की भर्ती के माध्यम से भरना होता है। कुछ प्रावधान होते हैं कि सीटें किस प्रकार से कहाँ पे दी जाती है, जैसे ई डब्ल्यू एस की सीटें जनरल में दी जाती हैं, एस टी की सीटें एस सी में दी जाती हैं। तो ये कुछ प्रावधान होते हैं। बाकी जो भी सीटें खाली पड़ी हैं उन पर आयोग डिसीजन ले सकते हैं, ये उनके ऊपर निर्भर है, ये उनके अधिकार क्षेत्र में आता है। तो जिनके भी कट ऑफ अंक से एक या दो नंबर से रह गए थे, आपको निराश नहीं होना चाहिए। वेटिंग लिस्ट का तो आप इंतज़ार करेंगे करेंगे, साथ ही साथ जो भी सीटें खाली बच रही हैं उन सीटों पर समायोजन के लिए या फिर उन सीटों पर सेकंड लिस्ट के लिए भी हम लोग प्रयास कर सकते हैं। उसके लिए हम लोग हमें आयोग जा कर के एक बार बात करनी होगी चेयरमैन सर से कि सर उन सीटों पर भी जो बचे हुए कैंडिडेट हैं उनकी भी लिस्ट बना दी जाए मेरिट में जो आते हैं। साथ ही साथ ज्वाइनिंग होने के बाद जो भी सीटें खाली रह जाएँ उन सीटों पर प्रतीक्षा सूची ज़रूर जारी की जाए। इसके अलावा आपके मन में और भी सवाल हो सकते हैं तो आप प्लीज़ कमेंट करके पूछ सकते हैं। और जिन ज्वाइनिंग के लिए आपको ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना होगा। ज्वाइनिंग जो लोग बिल्कुल फ्रेश हैं, जिनका सब ठीक है, लिस्ट में रोल नंबर है, तो ज्वाइनिंग के लिए आपको पंद्रह से बीस दिन मैक्सिमम, या हो सकता है उसके पहले भी कोई नोटिस देखने को मिल जाए। तो ज्वाइनिंग के लिए आगे हम आपको बताएंगे ज्वाइनिंग किस प्रकार से कैसे करनी है। और ठीक है, तो आप लोग बिल्कुल परेशान मत होइए, कोई भी आपके मन में सवाल हो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा। और कोशिश करेंगे हम कि कल जो है जल्दी ही आपको आयोग जैसे कल खुलता है जल्दी ही सारी अपडेट्स एक बार सब कुछ क्लियर करके आपको बताने का प्रयास करेंगे। वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर कर दिया करिए। धन्यवाद।